हेलो एवरीवन वेलकॉम अगीन टू लांटरे देतिमन तो देखिए हम लोग कर रहे थे क्लास नाइन्थ का चेप्टर नमबर वन तो हम लोगों ने यहां तक कर लिया था तो चलिए उसके बाद हम देखते हैं कि राजिस्थान में 1857 की क्रामती की समें 6 सैनिक छावनिया थी जिसमें सबसे पहले देखिए नसीरावाद में क्रामती राजिस्थान में क्रामती का जो सूत्र पात वह है नसीरावाद से हुआ ठीक है बहुत ही important प्राइन है कि राजिस्थान में क्रामती की जो सुरुवात होती है वह किस सैनिक छावनी से होती है नसीरावाद छावनी स इसके निमने कारण रहे क्या कारण रहे उस समय नसीरावाद में पंदरवी और तीसवी बंगाल नेटिव इंफैंटरी जो है भारतिय तोप खाने की सैनिक टुकडी तथा पहली बंबई लांसर्स के सैनिक विद्मान थे तो यहां पर पंदरवी और तीसवी बंगाल इंफैंटरी के सैनिकों ने सोचा कि यह सारी कारवाई भारतिय सैनिकों को कुचलने के लिए की गई है तथा तोपें भी उनके विरुद्ध प्रियोग करने के लिए तैयार की गई अतह उनमें विद्रोह की भावना जागरत हुई तो जैसे ही मेरट विद्रोह की सूचना म कि सैनिकों को कुचलने के लिए ये सारी कारवा ही की जा रही थी ठीक है ताकि आपस में सैनिक जो है वह है लड़े पंदरवी बंगाल नेटिव इंफैंट्री की एक टुकडी काफी समय से अजमेर सस्त्रागार की रक्षा कर रही थी अब देखिए अजमेर में यहाँ पर सस्त्रागार था तो इसकी रक्षा कौन कर रही थी पंदरवी नेटिव इंफैंट्री तो संदेह के कारण उसे वहाँ से नसीरावाद भेज दिया गया तो अंग्रेजियों को लगा कि कहीं जो पंदरवी बंगाल नेटिव इंफैंट्री जिनके पास में जो सस्त्रागार जो है इसकी रक्षा करने का दाईत्व है तो कहीं ये इसी ससरागार में क्या कर दें आग ना लगा दें इसका प्रियोग ना कर ले ठीक है तो संदेहे के कारण इसे सासरागार को अजमेर से नसीराबाद भेज दिया गया इससे सैनिकों के मन में यह धारना बन गई कि उन पर अविश्वास किया जा रहा है अतहवे ब्रिटिस अधिकारियों से नाराज हो गए तो दो कारण जो थे पंदरवी नेटिव इनफैंट्री जो थी तो यहाँ दो रिजन रहे थे कि उन्होंने करांती में भाग लिया पहली तो जैसे ही मेरे विद्रोव की जो सूचना उनको मिलती है कि वहाँ पर गाय और सुवर की चरबी से बने कार्दूस सैनिकों को प्रियोग करने के लिए दिये गए है तो इस वज़े से उनके मन में तभी से करांती की भावना आ गई दूसरा यहाँ पर और भी अच्छे तरीके से उनकी भावना पक्की हो गई कि यहाँ पर जिसकी रक्षा करने का दायत उनको सौपा गया था तो वह सस्त्रागार को अजमेर से हटा कर और नसीराबाद वहाँ भेज दिया गया तो अब दो इनको बिलकुल यही लगने लगा ठीक है और सैनिकों के मन में यह धाना बन गई कि उन पर वो विश्वास नहीं किया जा रहा है तो इस वजह से वे ब्रटिस सद्कारियों से नाराज हो गए इन दिनों बाजारों और चावनियों में बंगाल और दिल्ली के संदेश वाहक साधू और फकीरों के वेश में राजिस्थान आए और उन्होंने चर्बी वाले कार्तूसों के विरुद्ध प्रचार करके विद्रहों का संदेश प्रचारित किया ठीक है तो यहां पर साधू और फकीरों के रूप में भारत के विभिन जगहों से बंगाल से दिल्ली से यहां से लोग आते हैं करांती का आगाज करने के लिए और चर्बी वाले कार्तूसों की बात जो है वो यहां के सभी लोगों को बताई जाती है तो राजिस्थान के ल भी उत्तेजना फैली भारतिय सेनिकों पर नियंत्रण रखने के लिए बाहर से यूरोपियन सेना और कुछ तोपें बंगवाई गई इस तत्य को गुप्त रखा गया था और बाद में जब यह बात प्रकट हो गई तो सेना में उत्तेजना फैल गई तो अंग्रेजों को कह सेने किनों ने भारतिय रखे हुए थे तो इन पर नियंत्रण करने के लिए बाहर से जो है वो सेना मंगवाई गई इन्ही गार्णों से 28 मई 1857 को पंदरवी बटालियन नेटिव इनफैंटरी ठीक है जो कि अजमेर में जो है सास्त्रागार की जो है यहाँ पर रक्षा कर र सारी जहावनी में भगदर मच गई सेनिकों ने सास्त्रागार को लूट लिया अंग्रेज सेनिक अधिकारियों मेजर इस्पोर्टिस वूट और करनल न्यू बारी इनकी हत्या कर दी गई लेफ्टी डेंट लोग तथा कप्तान हाडी गायल हो गए अंग्रेज अधिकारियों ने नसीराबास से भाग कर कहां पर व्यावर में ठीक है अजमेर के पास में व्यावर तो यहाँ शरन ली चर्जो और अधिकारियों के बंगले में आग लगा दी गई खजानों की तिज लोग तोड़ दी गई पर इन विद्रोही सेनिकों ने चार ब्रिटिस अधिकारियों के अलावा रक्त की एक भूंद भी नहीं बहाई तो यहाँ पर दो नाम आप याद रखिए स्पोर्टिस वुड और करनल न्यूबरी इनकी हत्या जो है नसीराबाद चावनी की जो नहस करने के बाद विपलवी सेनिकों ने अविपलम दिल्ली की और प्रस्थान किया तो यहाँ से अब चावनी को तहस नहस करने के बाद यह दिल्ली की और गए 18 जून 1857 इसवी को विपलवी दिल्ली पहुँच गए और दिल्ली में डेरा वाले अंग्रेजी पल्टन पर पीछे से अक्रमण किया जिसमें अंग्रेज परास्त हुए फिर देखें नीमच में क्रांती तो नसीरावाद में हो गई क्रांती उसके बाद नसीरावाद की क्रांती की सूचना जैसे ही नीमच पहुँची तो 3 जून 1857 को नीमच के सैनिकों ने भी विद्रोह कर दिया 3 जून 1857 को क्रांती कारियों ने छावनी को लूट लिया और उसमें भी आग लगा दी तो यहां नीमच में भी सैनिक छावनी थी नीमत छावनी को लूटने के बाद करान्ति कारी नीमत से रवाना होकर सरकारी बंगलों को लूटते हुए उनमें आग लगाते हुए कहां पहुंचे शाहपुरा पहुंचे शाहपुरा के शाशक ने क्रांतिकारियों को भोजन और ठहरने की सुविधा प्रदान की इसके बाद क्रांतिकारी निमभा एड़ा पहुँचे जहांकि जन्ता ने इनका बड़ा स्वागत किया तत पस्चात क्रांतिकारी यहां से देवली, टॉंक और आगरा होते हुए दिल्ली पहुचे मार्ग में अनेक स्थानों पर जन्ता ने क्रांतिकारियों का स्वागत किया और क्रांतिकारियों के संख्या में काफी ब्रद्य हुई तो यहां से देखिए बहुत इंपोर्टेंट लाइन है कि नीमच में जैसे छावनी को लूट लेते हैं उसके बाद क्रांतिकारि कहां जाते हैं सबसे पहले शाहपुरा जाते हैं फिर निमभाएड़ा जाते हैं फिर देवली टॉंक आगरा होते हुए दिल्ली जाते हैं ठीक है और नसीरावाद में जब अंग्रेज जातिकारियों की हत्या की थी तो उन्होंने सबसे पहले नसी इसके निर्देशन के पस्चात इसके निर्देशन पर कप्तान सावर्स ने कोटा बूंदी मेवाड की राजगी फौजों की सहायता से 8 जून 1857 को नीमच पर पुन्हे अधिकार कर लिया अब यहां से क्रांतिकारी जो है दिल्ली पहुँच जाते हैं तो जैसे ही मौका देखता है ए जी जी लौरेंस तो वह कप्तान सावर्स को नीमच भेशता है ठीक है कप्तान सावर्स कोटा बूंदी और मेवाड की फौज की सहायता से यहां पर दुबारा से अधिकार कर लेता है नीमच पर 8 जुम 1857 को अब देखिए एरिनपुरा और आववा की क्रांति अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह का जंडा उठाने और उनकी सत्ता को चुनोती देने का काम मारवाड के जागीरदारों ने किया एरिनपुरा में इस्थित जोधपुर की सैनिक टुकड को जब नसीराबाद में हुई क्रांति की सूचना मिली तो उसने भी 21 अगस्त 1857 को क्रांति का विगुल बजा दिया ठीक है तो 28 मही को नसीराबाद में उसके बाद 3 जुन को कहां पर हुई नीमच में और 21 अगस्त को एरिनपुरा में क्रांति हुई क्रांति कारियों ने एरिनपुरा इस्टिशन को लूटा और मारवाड के रास्ते दिल्ली की ओरवाना हो गए जब क्रांति कारी पाली पहुँचे तो आववा जो पाली जिले में इस्तिते गाउं है तो यहां के ठाकुर कुसाल सिंग ने उन्हें अपनी सेवा में ले लिय तो ठाकुर कुशाल सिंग जो की आववा के थे तो इन्हो ने क्रांति कारियों की बहुत शहायता की आववा का ठाकुर मारवार का सक्ति साली सामंत ठा, ठीक है याद रखिएगा कि सामंतों की हालत जो है अंगरेजों की वज़ज़ से खराब हुई थी, तो यह लोग पहल महराजा दोनों का विरोधी था ऐसा कहा जाता है कि मेवाड और मारवाड के अनेक सामत अपनी सैनाई लेकर कुसाल सिंग के साहता के लिए आववा आ पहुंचे जोदपुर के महराजा ने सिंगवी कुसल राज के नित्रत्व में एक फौज अंग्रेजों का दमन करने हितु आववा भेजी 8 सितंबर 1857 को आववा के ठाकुर और क्रांतिकारियों की किस-किस के बीच में आववा के ठाकुर कुसाल सिंग और क्रांतिकारी इन्हों ने जोदपुर के राजकियों फौज को पराजित कर दिया तो बिठोडा नामकिस्थान पर जो है इनका युद्ध होता है आववा के ठाकुर कुसाल सिंग और उसके साथ में क्रांतिकारी जो थे और दूसरी तरफ जोदपुर की सैना थी ठीक है जिसमें जोदपुर की सैना हार जाती है इस संगर्स में किलेदार अनार सिंग मारा गया तो अनार सिंग जो था किलेदार तो वह है कौन से युद्ध में मारा गया था तो 8 सितंबर 1857 को जो बिठोडा नामकिस्थान पर युद्ध होता है तो उसमें किलेदार अनार सिंग जो है वह है मारा जाता है सिंगवी कुसल राज जान बचा कर वहां से भाग कड़ा हुआ जोदपुर फॉज की तोपें बहुत सारे युद्ध सामिकरी क्रांतिकारियों के हाथ लग गई इस घटना के कुछ समय बाद ही एजीजी लॉरेंस एक सैना लेकर स्वैम आओवा आया तो अब यहां पर एजीजी लॉरेंस जिसको लगा कि क्रांतिकारी जो हैं यहां पर सब कुस तहसन है सकर देंगे तो इस वज़े से जो लॉरेंस है वह खुद ही आता है इस बार सैना लेकर आओवा 18 सितंबर को लॉरेंस की सैना और क्रांतिकारियों के बीच में तो 18 सितंबर को गोरे काले का युद होता है गोरे यानि अंग्रेज और काले यानि की क्रांतिकारी तो लॉरेंस की सैना और क्रांतिकारियों के बीच में भीसर्स अंगर्स होता है जिसमें लॉरेंस जो है वो दुबारा से हार जाता है ब्रिटिस फॉज को परास्त करने के बाद क्रांतिकारी जो है वो दिदली की और कूच कर गए ठीक है तो जो 8 सितंबर 1857 को बिठोड़ा नामकिस्थान पर युद्ध होता है उसमें भी अंग्रेजों की हार होती है तो देखिए यहां पर 1857 आववा के लिए के इसी दर्वाजे पर लटकाया था अंग्रेजों का सिर तो क्रांतिकारी ने अंग्रेजों का सिर जो है वो काट कर इसी आववा के लिए के दर्वाजे पर लटकाया था ठीक है जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस आववा की पराजे को भूला नहीं था इसलिए आववा के ठाकुर से बदला लेने के लिए अब उसने ब्रिगेडियर होम्स के नित्रतम में एक बहुत बड़ी सैना जो है वो आववा भेजी 20 जनवरी 1858 को ब्रिगेडियर होम्स ने आववा पर आक्रमन कर दिया दोनों सैनाओं के बीच में फिर से संगर्स होता है इस संगर्स के दोरान ठाकुर कुसाल सिंग आववा के किले को छोड़ कर सलूमबर चला जाता है तो अब की बार जो है यहाँ पर बहुत बड़ी सैना जो है ब्रिगेडियर होम्स लेकर आता है तो आववा के ठाकुर जो है उसका सामना नहीं कर पाते हैं और इस वज़े से उस किले को छोड़ कर सलूमबर चले जाते हैं तो हलाकि जो सलूमबर के यहाँ के जो लोग थे सामन्त जो थे उन्होंने भी बहुत यहाँ योगदान दिया था लेकिन खुलकर जो है वो सामने नहीं आये थे तो यहाँ दो लोगों के जो है वो नाम आते हैं सलूमबर में एक तो रावत केसरी सिंग और कोठारिया के रावत जोच सिंग ठीक है उसके जाते ही ब्रिटिस फॉजों ने आववा के किले पर अपना दिखार कर लिया अंग्रेजों में बदले की भावना इतनी प्रवल थी कि उन्होंने पूरे गाउं के बुरी तरह लूटा और आववा के किले को बारूद से उड़ा दिया इतना ही नहीं उन्होंने आववा के मन्देर मूर्तिया इन सभी को नष्ट कर दिया और वहा के निवासियों पर भीशन अत्याचार किए ठीक है तो आववा की कुसाल सिंग जो थे ठाकुर कुसाल सिंग तो जब जैसे ही वहाँ से जाते हैं सलूंबर चले जाते हैं तो यहां पर अंग्रेज जो है वह है यहां ताना साही करने लगते हैं सब कुछ तहस नहस कर देते हैं मेवाड में करांती की गूंज इस समय मेवाड की जनता में भी अंग्रेजों के विरुद काफी रोज था मेवार के अधिकान से सामन्त ब्रिटिस सत्ता के विरुद्ध थे नसीरावाद में हुई क्रांती की सूचना उधैपुर पहुँच चुकी थी अतहे मेवार की फौजे भी अंग्रेजों के विरुद्ध बिद्रोह करने के लिए लगबग तैयार ही थी किन्तु मेवार के महराणा की सूच बूजने और अंग्रेज कप्तान सावर्स के कठोर रुखने इस्तिती को बेगडने से समहाल लिया इस समें महराणा और कम्पनी की सरकार दोनों को ही मेवार के सामन्तों से भैठा अतहे हैं दोनों एक दूसरे के साथ सहयोग करने के लिए बाध्या हो गए ए जी जी के निर्देश पर मेवाड के महाराणा स्वरूप सिंग तो उस समय उदैपुर जो थी वहाँ पर स्वरूप सिंग जो थे रियासती शाशक थे तो उदैपुर जो है वो किसमें आता था मेवाड मही 27 मही 1857 को अपने सभी सामंतों को पत्तर भेज कर कहा कि ब्रिटिस सैनिक कारवाई में सहयोग करें अंग्रेजों का साथ दें और पॉलिटिकल जो एजेंट है कप्तान सावर्स तो उसके निर्देशों का पालन करें ठीक है किसी भी क्रांतिकारी को यहाँ मेवाड में ना घुचने दें दूसरी और कप्तान सावर्स ने विरोधी सामंतों को चेतावनी देते हुए कहा कि जो भी सांति भंकरने का प्रयत्न करेगा तो उसे भी कठोर दंड दिया जाएगा यहाँ तक कि सलूंबर के रावत केसरी सिंग ने जब मेवाड के महाराना के अधिकारों को चुनोती देते हुए कहा कि यदि आठ दिन में उसकी परमपरागत अधिकारों की मांग को सुईकार नहीं किया गया तो वह चितोर की गद्धी पर महाराना के किसी प्रतिद्वन्दी को बिठा देंगे तथा तब कप्तान सावर्स ने रावत केसरी सिंग को चेतावनी दी कि यदि उसने महाराना के वृद किसी भी कारवाई में भाग लिया तो उसे उसकी जागीर से अपदस्त कर राजपुताने से ही निस्कासित कर दिया जाएगा तो कप्तान सावर्स की इस धमकी से रावत केसरी सिंग सांत हो गए तो मैंने आपको बताया के सलूमबर के रावत केसरी सिंग उनका नाम आता है 1857 की करांति के समय ठीक है और दूसरा जो नाम आता है वो आता है कोठारिया के रावत जोती सिंग हाला कि ये लोग क्रांतिकारी के साथ ही थे लेकिन खुलकर सामने नहीं आते हैं घवरा जाते हैं तो यहाँ पर सलूंबर के रावत केसरी सिंग ने जब यहां महाराना की अधिकारों को चुनोती दी कि हम जो है आपकी बास से सहमत नहीं है तो यहां का जो पिये था कॉन कप्तान सावर्स तो उसने रावत केसरी सिंग को ये धमकी दी कि यदि महाराना के विरुद कोई भी कारवाई करेगा तो उसे यहां राजपुताने से ही बाहर निकाल दिया जाएगा तो ये शांत रह जाते हैं फिर देखिए कोटा में क्रांती तो कोटा जो है सैनिक छावनी तो नहीं थी लेकिन यहां पर क्रांती हुई राजे स्थान के राज्यों में हुई 1857 ईस्थी की क्रांती में कोटा का महत पुर्पूर्ण स्थान है कोटा में विद्रहों का मुख्य कारण यह था कि पॉलिटिकल एजेंट कोटा में कौन था पॉलिटिकल एजेंट मेजर बर्टन इसने कोटा महराव को यह सला दी तो यहां जो महराव थे कौन राम सिंग कि कुछ अफसर बफादार नहीं है तथा उनका रवईया अंग्रेज विरोधी है अतहवे ऐसे अफसरों को पद चुद कर अंग्रेज अधिकारियों को सौप दे तो देखिए अंग्रेज जो है कैसी कैसी चालें चलते थे तो यहां पर का जो पिय था मेजर बर्टन उसने यहां के महराजा को सलाहा दी कि जो अफसर हैं वो बफादार नहीं है उनका रविया जो हैं अंग्रेज विरोधी हैं तो उनको उनके पदों से हटा दिया जाए जिससे और उन्हें अंग्रेजों को सौप दिया जाए जिससे उन्हें उचित दंड दिया जा सके मेजर बर्टन ने जिन अफसरों को सौपने की मांग की थी उनमें जैदायाल, रत के सबी सिपाही क्रोध से पागल हो गए और उन्होंने मेजर बर्टन से बदला लेने का निस्चे किया तदनुसार 15 अक्टूबर 1857 कोटा के सैनिकों ने क्रांती का बिगुल बजा दिया तो यहां कोटा में जैदयाल, रतनलाल और जीयालाल इन्होंने जो है यहां पर क्रांती का बिगुल बजाया कोटा के सैनिकों ने क्रांती कारियों के साथ रेजिडेंसी को घेर लिया और उसमें आग लगा दी अब देखिए जैसे जैसे हम पढ़ते जा रहे हैं ऐसा लग रहा है कि वो सीन जो है वो हमारे सामने ही चल रहा है तो यहां पर कोटा में मेजर बर्टन था और उसके दोनों पुत्रों की सबसे पहले ये लोग हत्या कर देते हैं क्रांती कारी क्रांती कारियों ने सहर में जुलूस निकाला और महराव के महल को घेर लिया महराव अपने महल में एक प्रकार से कैद हो गए और फिर क्रांती कारियों ने महराव को एक संधी पत्र पर हस्ताक्षर करने के लिए विवस किया और इसमें नो सर्तें थी तो जिसमें एक सर्थ ये थी कि अब इनको जो है जिस तरीके से अंग्रेज मजबूर करते थे इनको तो वही चाल जो है इन्होंने इनके उपर अपनाई वेजर बर्टन और उसके पुत्रों की हत्या स्वयम महराव की आदे से की गई है ऐसी क्रांतिकारियों ने शर्थ जो है उन्होंने रखी और साइन करने को कहा राम सीम को महराव को क्रांतिकारियों की इच्छा नुसार विवार करने के लिए तब तक विवस होना पड़ा जब तक करोली से सैनिक सायता प्राप्त नहीं हो गई क्रांतिकारियों का कोटा सहर पर लगवग 6 महीने तक अधिकार रहा तो यहाँ पर कोटा सहर पर क्रांतिकारी 6 महीने तक जो है इसको घेरे रखते हैं राम सिन जो थे उनको नजर बंद कर लिया जाता है महल में ही उन्होंने सरकारी गोधामों, बंगलों, दुकानों, अस्तर सस्र के भंडारों आदी को लूटा और उनमें आग लगा दी उन्होंने जिले के बिभिन कोसागारों को भी लूटा ऐसा लगता है कि क्रांतिकारियों को कोटा रियासत के अधिकांस अधिकारियों का समर्थन और सहयोग प्राप्त हो गया था क्रांतिकारियों ने सहर में लूट मार और अत्याचार कर नगर के लोगों में भीसर आतंग पैदा कर दिया यह इस्तिती तब तक बनी रही जब तक मेजर H. G. Roberts नसीराबाद से पचपन सो सैनिक लेकर 22 मार्च 1858 को चंबल के किनारे पहुँचा तो यहाँ पर तब तक क्रांतिकारी जो है तो उनका ही दवाब यहाँ पर बना रहा उसने तोपों से क्रांतिकारियों पर धुआधार गोले बरसाए रॉबर्ट्स जो है वो सैना लेकर आता है बहुत बड़ी और फिर क्रांतिकारियों पर गोले बरसाए जाते हैं और उन्हें कोटा से बाहर भागने के लिए विवस्त कर दिया जाता है तब जाकर कोटा करांतिकारियों के नियंतरण से मुक्त कराया जा सका करांतिकारी नेताओं और विद्रोही सैनिकों को अमानुशिक दंड दिये गए और जैदयाल को गरफतार करके उसे तोप से उड़ा दिया गया तो उसके बाद यहां पर कोटा में भी जो करांति थी यहां पर दब जाती है अन्य राज्यों में करांति की गूंज राजिस्थान में 1857 की करांति केवल मारवाड, मेवाड और कोटा तक ही सीमित नहीं रही बलकि इसकी गुंज राजिस्थान के अन्य राजियों में भी सुनाई दी भरतपुर जो आगरा और मतुरा के काफी निकट है क्रांती के समय असांत रहा मतुरा में विद्रो हो जाने के बाद भरतपुर सहर में उत्तेजना फैल गई और भरतपुर की सैना ने भी क्रांती का बिगुर बजा दिया भरतपुर के महाराजा ने वहां के पॉलिटिकल एजेंट मेजर मौरिशन को भरतपुर छोड़ कर जाने की सलहा दी पिर देखिए सलूंबर के रावत केसरी सिंग ने आसपास के जागीरदारों के साथ लेकर आववा के ठाकुर के सुतंदरता यग में भरपुर सहायता की तो यहां आववा से निकल कर सलूंबर आ जाते हैं ठाकुर कुसाल सिंग तो यहां पर इनको हैल्प मिल जाती है तो उदैपुर के महाराना ने कमपनी सरकार के साथ जो संधी की थी कि कोई भी जो ब्रिटिस विरोधी है उसको इस एरिये में ना घुशने दिया जाए जो भी महाराजा थे उनको ये एलान पहले से ही कर दिया था तो यहाँ पर केसरी सिंग जो है वो आ चुके थे तो इस वजह से AGG Lawrence ने केसरी सिंग की ब्रिटिस विरोधी गतविदियों को देखकर यहाँ के महाराना को ये दवाब डाला कि वे उसके विरुद कारवाई करें लेकिन महाराना उसके विरुद कोई भी कारवाई नहीं कर पा ठीक है तो यहां कोठारिया के रावत जोती सिंग जो है इनका साथ देते हैं कुसाल सिंग का उन्होंने कोठारिया में पेशवा नाना साहब और उसके परिवार को भी शरण दी थी और सब प्रकार की सुख सुविधाय उपलब्द कराई तो इस प्रकार बिटिस सत्ता का विर इस वी तक समस्त भारत में विद्रोह को चल दिया गया नवंबर 1858 इस वी में इस्ट इंडिया कंपनी ने भारत का जो शाशन है वह ब्रिटिस ताज को सौप दिया ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया की ओर से भारत के सभी नरेसों को या स्वाशन दिया गया कि उनके जाधा उग्र रूप ले लेती तो 1947 तक भारतियों को इतना जाधा अत्याचार सेहन नहीं करना पड़ता तो यहां पर यह सब जो है वो अंग्रेजियों की चाल ही थी तो उदेपूर महाराना ने स्वागत किया इनका और अंग्रेजियों के सम्मान में भव्य दावत दी ग कैसे आधुनिक सिक्षा का प्रसार, नए मध्यमवर का जन्म, प्रशाशनिक सेवाओं में जन साधरन की न्युक्तियां, वैश्य शमदायों का सहयोग लिया जाने लगा इन्हें महत्व पूर्पद और बिभिन परकार के संरक्षन देना और कुछ तरह के कारे ऐसे होने गए तो क्या कारण रहे 1857 की क्रांती का तो चलिए देखते हैं राजिस्थान के राजाओं ने अंग्रेजों के प्रती अपनी जुकने की प्रवति का परिचे दिया बिलकुल सही बात है हमने देखा कि जो साशक थे वही डर गए अंग्रेजों से और डर की वज़े से अप जोही टोक, भीका नेर, डुंगरपूर, बासवाड़ा प्रताबगर के साशकों ने विपलव की आंधी को रोगने के लिए ब्रेटिस सत्ता को सहयोग किया मुगल समराद बहादुर्शा और इस्थानिया विद्रोहियों ने राजिस्थानी राजाओं को सोतंतरता संग्रा के विद्रोहियों में आपसी एकता और संपरक का अभावरा, अब इनमें आपसी एकता नहीं थी और एक दूसरे से जो हैं इनका संपरक नहीं था, इसी वजह से अलग-अलग करांती जो है अलग-अलग जगह पर होती है, और मुठ्णी भर करांती कारी थे, लेकिन अंग्र को विद्रोहियों से निपटने का अफसर मिल गया मारवार मेवार जैपुर आदी के नरेशों ने तात्या टोपे को किसी प्रकार का सायोग नहीं दिया ये भी कारण रहता है असफल होने का राजिस्थान की 18 रियासतों में संगठन और एक्ता का अभाव था नेतरत्व के लि बताईए कि 1859 की करांती असफल तो होनी ही थी विद्ध नमबर लेके राजिस्थान अननेक देशी रियासतों में बटा हुआ तो यहाँ पर एक दूसरे का जो है इन्होंने एकता नहीं निभाई नहीं संगठन किया उनमें नेतरत्व का भी सर्व था अभाव था क्रामतिकारियों के बीच आपस में संपर्क भी नहीं रहा उनमें त्याग बलिदान की भावना तो थी किन्तु उनमें न तो अंग्रेजों जैसा रण कोशल ही था न वे अंग्रेज सैनिकों के समान पैसिक शित थे ठीक है तो ना तो जो भारतिय थे वो पढ़े लिखे थे और ना ही उनके अंदर अंग्रेजों की तरह ऐसी चाला की थी इसकी अतरेक्ते करांतिकारियों को धन, रसद और हत्यारों की कमी का भी सामना करना पड़ा अंग्रेजों ने अन्य शित्रों में हुई करांती का दमन करते हुए जून 1858 तक उतर भारत की अधिकान सबागों पर पुनहे अपना नियंतरन कर लिया तो जो भी करांती हुई थी, वो धीरे-धीरे पूरी तरीके से समाप्त हो गई और दुबारा से अंग्रेजों का यहां अधिकार हो गया इसकारण उन्होंने राजिस्थान में हुई करांती का दमन करने के लिए अपनी पूरी सक्ति लगा दी अब दिखिए यह तो सभी कारंड थे छे, अब दिखिए 1857 की करांती के असफल तक के परिणाम क्या निकले तो सन 1857 की करांती के असफल होने के बाद राजिस्थान की रियासतें ब्रिटिस संरक्षन में चली गई ब्रिटिश समराट ने राजिस्थान की सबी रियासतों में कमपनी द्वारा की गई संधियां जारी रखी जो भी संधियां पहले की गई थी तो वो दुबारा से चालू हो गई राजिस्थान की जंता पर अब गुलामी का दोहरा अंकुस हो गया एक तोवे रियासती राजाओं के अधीन थे दूसरे अंग्रेजों का भी उनपन्यंत्रण हो गया परिणाम सरूप यहनिशित हो गया कि निकट भविश्य में राजिस्थान में सोतंतरता अंदोलन का कोई भविश्य नहीं है अंग्रेजी सिक्षा के प्रसार के कारण लोगों में राष्टिय जागरती का प्रादुर भाव हुआ स्वधर्म, स्वदेशी, स्वराज, स्वभाशा के फल्चरूप लोगों में क्रांती की भावना दुबारा से पल्लवित होई हाला कि अंग्रेजों की वज़े से ही एक चीज जो है वो अच्छी हुई और वो क्या हुआ अंग्रेजी सिक्षा का प्रसार तो इससे भारतिय जो कि पड़ लिख गए उनमें जो है राष्ट्री जेक्तना की भावना जो है वह आई और इस वज़े से आगे जाके उन्होंने लोगों को इखटा करना सुरूर किया ठीक है इस भावना का बल परदान करने वालों में अर्जुन लाल सेथी केशरी सिंग बारहट गोपाल सिंग खरवा आदी अग्रणी माने जाते हैं इस करांती के असफलता ने भावी संगठित आंदोलनों की भूमे का तयार कर दी तो अब एक एक करके जो है वो आंदोलन के लिए संगठन जो है वो तयार किये जाने लगे तो चलिए यह chapter जो है वो complete होता है बहुत अच्छे तरीके से हमने इसको read कर लिया है बिल्कुल ही story type था और मैंने यहां पर आप लोगों का बिल्कुल भी time waste नहीं किया है ठीक है जो भी चीज बताने वाली थी बताई जाती है और यहां पर किसी भी तरीके से आप लोगों क समय बरवाद ना हो और chapter भी आप लोगों का समय पर पूरा हो जाए तो इसी तरीके से हमने यह chapter complete किया आप देखिए अभ्यास प्रस्ण जिसमें अति लगूत रात्मक प्रस्ण जो है वो देखिए 1823 में अंग्रेजों ने सबसे अंत में राजिस्थान के किसरियासत के साथ संधी की थी तो सोचिए आप लोगों ने जो है chapter बहुत अच्छे से रीट कर लिया है अब बताईए question number one का answer पटावड से दिमाग लगाईए और सोचिए कि 1823 में अंग्रेजों ने सबसे अंत में राजिस्थान के किसरियासत के साथ संधी की थी तो मैंने जब chapter पढ़ाया आपको जो लास्ट वीडियो हमने देखा था उसमें ये चीज बताई थी सबसे अंत में जो सिरोही राज्य था उसने संधी की 1857 इस्वी की करांती आरम होने के समय राजिस्थान में कहां कहां सैनिक छावनिया थी तो कहां कहां थी कुल मिलाकर जो है वो छे सैनिक छावनिय थी नसीराबाद जहां पर सबसे पहले जो है वो करांती होती है उसके बाद नीमच उसके बाद एरिनपुरा ठीक है और उसके बाद देवली ब्यावर खेरवाड़ा तो ये सबी छे सैनिक छावनिया थी कोटा जो है वो सैनिक छावनिय नहीं थी तो ये second question जो है वह होता है complete थर देखिए राजिस्थान में 1857 इसवी की करांती का आरंब किस दिना को हुआ तो सबसे पहले यहां पर करांती स्टार्ट होती है नसीराबाद से तो नसीराबाद की डेट क्या थी 28 मई 1857 राजिस्थान के उन तीन प्रमुकिस्तानों का नाम लिखिए जहां 1857 इसवी के सैनिक विद्रो हुए तो फटापर से बता दीजिए एक तो नीमच है एक एरिनपुरा है और दूसरा नसीराबाद है ठीक है राजिस्थान के उन तीन राजाओं के नाम का उलेक कीजिए जिन्होंने 1857 इसवी की करांती में करांती कारियों का सहयोग किया तो किस किस ने किय तो यहां हमने देखा कोटा के जो महाराजा थे राम सिंग उन्होंने साथ दिया था उसके अलावा हमने देखा जोदपुर के जो महाराजा तकत सिंग उन्होंने साथ दिया था ठीक है उद्यपुर में स्वरूप सिंग उन्होंने साथ दिया था तो इस तरीके से अत्ती ल अगुत्रात्मक प्रश्नो राजिस्थान में अंग्रेजी सामराज के आरंबिक विस्तार पर प्रकास डालिए तो जो हमने पढ़ा है उसको आप सोचिएगा राजिस्थान में 1857 इसवी की क्रांती के आरंब के प्रमुक कारणों को संग्षेप में समझाईए तो मैंने बताय आपको कि क्रांती जो है वो क्यों होती है क्या कारण रहे राजिस्थान में 1857 की क्रांती में मेवाड के योगदान का वर्डन कीजिए कि यहां मेवाड में जो साशक थे उन्होंने किस तरीके से अंग्रेजों का साथ दिया और यहां के जो लोग थे उन्होंने क्रांती कार हो गया क्या कीजिए तो यह जो है complete हो जाता है chapter यदि हम in question को solve करते हैं तो हमने chapter वो है बहुत अच्छे तरीके से read कर लिया है तो 1857 की क्रांती का जो है आप लोग यदि बना रहे हैं notes में तो बिलकुल यहां से जो है बहुत अच्छे से notes जो है वो आपके तयार हो सकते हैं तो चलिए मिलेंगे next video में thank you